एक बूढे भिखारी की अनोखी कहानी हर दिन की तरह एक भिखारी एक सेट के दरवाजे के पास आकर भीक मांगता था और घर का मालिक हमेशा घर के बाहर आते ही उसे देख कर फिर जाया करता कई बार उसके लिए गालियां भी बतता वो कहता तू जिन्दा ही क्यों है पूरी जिन्दगी ऐसे ही भीक मांगेंगा क्या धरती का बोज क्यों बना बैठा है और कभी-कभी उस भिखारी को गुस्से मेवा धक्का भी मार दिया करता इतना कुछ हो जाने के बावजूद बिखारी के मुह से सिर्फ यही निकलता कि भगवान तुम्हारे पापों को माफ करे एक बार सेट को धंदे में बड़ा नुकसान होने की खबर मिली सेट बहुत प्रेसान था कि तभी उसके दरवाजे पर वही भिखारी आया गुस्य में अपना आपा खोते हुए सेट ने उस बिखारी को पत्थर दे मारा पत्थर लगने के कारण बिखारी का सर फूट गया और उसके सर से खोन बहने लगा फिर भी दर्द से कराहते हुए बिखारी ने इतना ही कहा भगवान तुम्हारे पाप को माफ करे बिखारी वहां से चला गया सेट सोच में पड़ गये कि बिखारी को पत्थर मारा फिर भी उसने सिर्फ प्रार्थ ना गी सेट का गुस्सा सांथ हुए सेट का मन सांथ हुए बिखारी का रह से जानने के लिए सेट ने बिखारी का पीछा करना सुरू कर दिया भिखारी जहां जहां जाता सेठ उसके पीछे जाता सेठ ने देखा कि कोई उसको खाना देता कोई उसको मारता कोई अपमानित करता तो कोई गाली देता लोग भिखारी के साथ चाहे जैसा ब्यवहार करते लेकिन भिखारी सब के लिए एक ही प्रार्थना करता भगवान तुम्हारे पाप माफ करें अब रात होने को आई थी बिखारी अपने घर जानने के लिए लोटा वो अपने घर पहुँच गया लेकिन सेट अब भी उसका पीछा करही रहा था एक पुरानी तूटी हुई खटिया पर एक बुढ़ी अवरत लेटी हुई थी काफी कमजोर और बीमार लग रही थी वह भिखारी की पत्ती थी अपने पत्त को वापस आता देख हुआ खाट से उठ खड़ी हुई पत्नी ने अपने पत्त के भीख वाले कटोरे में देखा उसमें सिर्फ आधी बासी रोटी थी उसे देख कर वह बोली आज बस इतना ही मिला और हाँ आपके सिर से खून निकल रहा है ये चोट कैसे लगी पुढ़ा भिखारी बोला आज बस इतना ही मिला किसी ने कुछ दिया ही नहीं सबने गालियां दि और एक ने पत्तर भी भेंका इसलिए मेरा सर फट गया एक गहरी ठंडी सांस लेकर बोढ़ा भिखारी फिर से बोला यह मेरे ही पापों का फल है तुम्हें याद है कुछ सालों पहले हम कितने अमीर थे क्या कुछ नहीं था हमारे पास हमारे पास हर चीज जरूरत से ज्यादा थे लेकिन हमने कभी दान नहीं किया और उससे भी बुरा हमने उस अंधे भिखारी के साथ किया जो हमारे द्वार पर भीख मांगने आया करता था पोड़ी पत्ने की आँखों में आसू आ गए वह बोली हाँ हम उस बेचारे अंधे के साथ बहुत बुरा करते थे उसका अपमान करते थे उसे खाने के लिए रोटी की जगा कागज दिया करते उसका मजा कुडाया करते और कभी कभी मारा भी करते मैंने कभी उसको रास्ता नहीं दिखाए एक बार मैंने उसके मुह पर मिट्टे भी फेकी थी और वह हमेशा दुखी होकर यही कहता कि भगवान तुम्हें तुम्हारे की एकी सजा देगा भगवान तुम्हारे पापों की सजा जरूर देगा उसका सराप सच हुआ और हम इस दुख फरी जिन्दगी में आ गए बेखारी बोला हाँ उसका सराप सच हुआ इसलिए मैं किसी को बद्दुआ नहीं देता चाहे कोई मेरे साथ कैसा भी बरताओ करे मैं हमेशा उसके लिए प्रार्थना करता हूँ मैं नहीं चाहता कि कोई भी हमारे जैसे जिन्दगी का अन्भो करे किसी को भी हमारे जैसे दुखों का सामना करना पड़े वो नहीं जानते कि वह कितना बड़ा पाप कर रहे हैं इसलिए अंजाने में हुए पाप की ऐसी सजा किसी को भी मिले मैं नहीं चाहता सेट वहीं पर छुप कर गया सारी बाते सुन रहा था अब उसे सब कुछ समझ में आ गया था भिकारी और उसकी पतनी निवह आधी रोटी मिल बाट कर खाए और भगवान को धन्यबात बोल कर सो गए सीख इस कहानी से जो सीख लेने लाइक है वह बड़ा ही सिंपल है कि आदमी चाहे किसी के बारे में बुरा कहे या भला कहे लेकिन भगवान सिर्फ कर्म के हिसाब से उसको फल देता है क्या हुआ है अगर भगवान नहीं दिखता है लेकिन यह बात बिल्कुल सच है पक्का होता है इसलिए जब किसी के लिए कुछ भी करो तो अच्छा ही करो धन्यवाद